केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को धमकी देकर खंडनी मामले में nagpur पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। nagpur शहर की पुलिस टीम तीन दिन से कर्नाटक राज्य के बेलगांव में डेरा डाले हुए हैं। कल और आज nagpur पुलिस की एक टीम ने बेलगांव जेल में तलाशी अभियान चलाया और पुलिस के हाथ दो सिम कार्ड मिले हैं। इस सिम कार्ड का इस्तेमाल करते हुए मुख्य आरोपी जयेश कांथा और पुजारी ने दो महीने में nagpur में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के जनसंपर्क कार्यालय में खंडनी मांगने की धमकी दी थी। nagpur पुलिस 10 करोड़ रुपए की फिरौती मामले के मुख्य आरोपी जयेश कांथा और पुजारी से पूछताछ करने बेलगांव गई तो जेल में अचानक तलाशी अभियान चलाया गया। इस बीच पुलिस को दो सिम कार्ड मिले हैं। यह वही सिम कार्ड है जिसका इस्तेमाल जयेश कांथा ने गडकरी के कार्यालय में फिरौती कॉल करने के लिए किया था। पुलिस आरोपी जयेश कांथा और पुजारी को भी हिरासत में लेने का प्रयास कर रही है। नगर पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने बताया कि इसके अलावा पुलिस ने बेंगलुरु की एक युवती से पूछताछ की है और ऐसा प्रतीत होता है कि वह इस साजिश में शामिल है। इस लड़की का नाम सामने आया है। उसका बेंगलुरु के एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है।
हाँ, हमारी टीम, अ, बेलगांव को गई थी। वहाँ पे कल हमारी टीम ने जेल में एक सर्च ऑपरेशन किया। उसमें लोकल पुलिस और लोकल जेल अथॉरिटीज़ की मदद भी ली गई थी। उस सर्च ऑपरेशन में हमें दो मोबाइल फ़ोन और दो सिम कार्ड्स आरोपी के पास से मिला। ये तपास के, अ, दृष्टि से बहुत ही महत्व इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है और अब आरोपी को हम nagpur ट्रांसफ़र करने के लिए जो भी लीगल फॉर्मेलिटीज़ है वो, वो, अ, पूर्ण कर रहे हैं और जल्दी से जल्दी उसको nagpur लाया जाएगा, कस्टोडियल इंट्रोगेशन किया जाएगा और आगे की, अ, रूपरेखा तपास की समझ में आएगी। ये बहुत बड़ा, जो मैं बताया एविडेंस के दृष्टि से बहुत बड़ा पुरावा है और बहुत इंपॉर्टेंट, अ, एविडेंस है उसके अगेंस्ट में और इसको केस को लॉजिकल कंक्लूजन पे ले जाने में हमको, अ, बहुत मदद मिलेगी। उस लड़की का, अ, से हमारी टीम ने विचार पूछ किया है। अभी तक की तपास में, अभी तक की उसकी इंक्वायरी में उसकी क्रिमिनल कल्पेबिलिटी इस केस में नहीं नजर आ रही।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, INBCN news nagpur।